तरिफ की जाए बंगले देश की में बोलता हूं कि मैं आप देखें उसके मुल्क में कितने क्राइसिस चल रहा है उसके बार साक्रिबल हसन के उपर मडर कर चल रहा है उन सब को उसने एक साइड करने के बाद उन लोग उने ग्रॉंट पर और आपने खुद काया है च्छबीस अब बताएं कि पाकिस्तान इंडिया करोड़ और रुपे लगते थे या लोग देखते थे आप कौन देखेगा वह तो कोई नहीं कहें पाकिसान जाएगा हकीम साब बंगलादेश ने घर में आरा दिया पाकिस्तान को इसे जलील हुए पाकिस्तानी टीम क्या किना चाओग सबसे पहले तो इंत्याई दुख की बात है बहुत अफसोस की बात है कि का एक बंगलादेश जैसी किर्की टीम और जिसे हमने टेस्ट के दिलवाया था और किस तरह दिलाया था वो तो पूरी दुनिया जानती है लेकिन उस टेम तो चलो हमने दिलवाया था उन्होंने जश कोई नहीं है और परिशानी के बाइस भी वह आकर हमें अपने अपने घर हमारे घुस्कतर में घुस्कर मारा यानि को इसे इस तरे अंदाद हम लगा लें एक मुल्क वजीर आजम ही नहीं है उसमुल्क को बुच्झा गया है इंडिया में और उस मिल्क कितनी परिशानी है सब कुछ होने के बावजूद बिजली के मीटर वहां से खाड़ के अवाम ने पेग दिया यानि किसी स्यासदान जो रंगी हाथों पकड़ा गए उनको उन्होंने कि कपड़े पी उतार दी हैं चड़ी पेना के उनको घुमा रहे हैं लेकिन सब कुछ होने के बावजूद आप देखें के बंगला देश के किर्के टीम कहां पहुंच गई है पहला हमें मैच हरा दिया जबके पहले मैच में जो आपका मैंने रिसर्च किया तो मुझे यही महसूस हुआ कि अगर हम उसको रिजवान को 200 बनाने देते तो क्या जाता एक हमारे मुल्क का तो यह समझ मे देता है उसके कितने हरसे के बाद जाकर चांस मिलता डॉमेस्टी किर्केट केलने के बावजूद आप देख लेए अस्ट्रेलिया किर्केट टीम में उस्मान खौाज़ा आपके सामने है कि आप इतने हरसे से खेल और परफॉर्मिस दिये जा रहा है उसके बावजूद जायता है जो एहल रखता है ना एहल बंदे को आपने कैसे बना दिया जो आपने मुल्क के लिए अब आप अन्दादा लगा है नहां हमें आरे किर्केट हौकी तो रबात होई गया है एक बार हमने नाइंटी फॉर में शायद वर्ल्ड कप जीता ता तो जीता शेवा सेनिय के टैम प्यादत में अब उसके बाद आप देखें जांशेर खान जांगीर खान इस पाइश में दुनिया के नंबर वन थे आज इस पाइश को क्या हुआ हुआ कुछ भी नहीं पता ही नहीं कहा है इस तरीके से आप करेंगे तो मेरे दोस्ताब से मैंने पहली कहा था है जो स्ट्रेक्चर मुझे समझ नहीं आ रहा है यह सिर्फ खिलाडियों को चेंज करने से नहीं होगा यह आप जो है सबसे पहले नीचे से लेके उपर तक उपर से लेके नीचे तक आप देखें चेर्मेन किर्केट बोर्ट अगर कोई टॉनमेंट हो रहा तो वह भी उन जा रहे है उनकी फैमिली भी जा रही है सारे खिलाड़ी ऐसे मैच खिलने जा रहे जैसे लगरा पिकनिक मनाने जा रहे हैं बाइस सब सक्तिया होनी चाहिए फैमिली को किस बात के बिना प्याब दिरे 60-60 लाग रुपर तंखा दिया जा रहा हमारे मेंटोर को पचास पचास लाग मेंटोर बनांगे न मेंगे न क्लाएंगे लेकिन कहने का मक्स़ड यह है कि अ किरिक्ट अबी उस देहानी चली जो मेरे खाल से शाहिए हमारी किर्किट खताम है जब आप देखे भाबारा आदम करोड़ों का तनका लेकर और एक त्रेस्में जीरो प्यावर्डोरा किसी में ग्यारा रण मेना दोजाद 23 से लेके दोजाद 24 तक उसकी परफॉर्मिस आप बता है क्या है पहले कहा था जब ओडिया पहले रौड में वायर हो गया थे हमने का पूरे लड़कों को फारिक किया जाए लेकिन हमारे बातों को कोई दूरू नहीं लिए आप देखें इंडिया को इतनी जल्दी लग गई है जो पांच दिन का टेस्ट मैच होगा करता था वह ऐसा हो रहा है कि तीन दिन में फैसला हो रहा है मेरे ख्याल से जब तक हम बात कर रहे होंगे यह वीडियो रिलीज होगा शायद वह बंगलादेश सिरीस जीत चुकी होगी लेकिन आप बात द इसने खुद कहा है कि 26 पर च्विक्र जाने के बाद आखिर में सिर्फ मेरे खाल से 12 या किस राने के लीड दिया जो नो डाट को इसको लीड है नहीं बहुत अफसोस की बात है कि अगर मैं तो कहता हूं कि सबसे पहले सब का इतिसाब होना चाहिए इनको सारे को जो है ना यह डी चोक पर इनको सदा देने चाहिए तो फास ही दे दे ते तो मेरे गुस्से से ऐसा ही हाल हो रहा है यह कों देखे का आप बताएं अंडेट में 50% पहले कि छोड़ चुके अब जाके कुछ लड़ों के लोग दुबारा देख रहे थे अब आप बताएं कि पाकिसान इंडिया के मैच में करोड़ों और रुपे लगते थे यह लोग देखते थे अब कौन देखेगा वो मैच वो तो कोई नहीं कहें पाकिस्तान का लगता था अब हमें आपकी हैं आपकी सादिखे चैन्ज करना साबके लाग रूपे तनफाप दे रहे हैं पाकिस्टानी खिलारी होगा और ये चीम को चेंज नहीं करना ऑगा एक मैच के बार हो दूसरा मैंच मेंच परफॉरमेंस नहीं देता है उसको कर नहीं देंगा है तो बार नाम उन्होंने मट्टी में डाल दी हम कहते हैं वहीं हम पुराना नाम बार पर याद करें इम इमरान खान वकार इनो सही दनवर, सलीम-मलिक, जाविद मियदाद, बस वोही बाच बार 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 मैं, उससे बेतर तो यह सब बड़े-बड़े, जाहीर अब बेंड हो तो नो डौट के पाकिस्तानी अवाम में पब्लिक में खुशी हो जाएगी लेकिन मुझे बहुत दुक हुआ है कि मेरे दाप से पाकिस्तानी पब्लिक तो किर्किट का बाइकाट कर देगी